जय हिंद दोस्तों, आपका अपने YouTube channel totaltraininfo पर स्वागत है। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और railway की लेटेस्ट अपडेट के लिए नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं 20501 Agartala Anand Vihar terminal Tejas Rajdhani express train की पूरी जानकारी। यदि आप लोगों में से किसी ने इस ट्रेन में सफ़र किया है तो अपना अनुभव कमेंट बॉक्स में बताएं। दोस्तों, कई बार वीडियो अपलोड करने के बाद ट्रेन का समय बदल जाता है, इसलिए लेटेस्ट समय सारिणी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यह ट्रेन कहां से कहां तक चलती है, किस रूट से होकर जाती है, किस किस स्टेशन पर रुकती है, इस ट्रेन में कौन कौन सी सुविधाएं मिलती हैं, इस प्रकार की सभी जानकारी मैंने इस वीडियो में दी हुई है। यह ट्रेन अगरतला और आनंद विहार टर्मिनल स्टेशन के बीच सोमवार को चलती है। ट्रेन 14 स्टेशनों पर रुकते हुए कुल 2424 किलोमीटर की दूरी लगभग 41 घंटे में पूरी करती है। इस ट्रेन की औसत स्पीड 60 किलोमीटर प्रति घंटे की है। अब मैं आपको कैटरिंग यानी खान पान से संबंधित जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में पेंट्री कार, ऑनबोर्ड कैटरिंग और ई कैटरिंग की सुविधा आपको मिल जाएगी। अब मैं आपको इसके कोच कंपोजिशन के बारे में पूरी जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में फर्स्ट एसी, सेकंड एसी और थर्ड एसी कोच का प्रयोग किया जाता है। अब मैं आपको लोकोमोटिव की जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में इलेक्ट्रिक और डीजल दोनों प्रकार के लोकोमोटिव का प्रयोग किया जाता है। अब मैं आपको ट्रेन के रूट की जानकारी देता हूं। यह ट्रेन छूटने से आधा घंटा पहले अगरतला स्टेशन पर आकर रुक जाती है और शाम छह बजकर पैंतालीस मिनट पर रवाना होती है। इस ट्रेन का पहला हॉल्ट आम्बासा स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम सात बजकर तिरपन मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दूसरा हॉल्ट धर्मनगर स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात नौ बजकर बीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का तीसरा halt new Karimganj junction station है और यहाँ ट्रेन रात दस बजकर अट्ठाईस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौथा हॉल्ट बदरपुर जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात ग्यारह बजकर पाँच मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पंद्रह मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पांचवां हॉल्ट होजाई स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह चार बजकर सैंतालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का छठवां हॉल्ट गुवाहाटी स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह सात बजकर दस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पच्चीस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सातवां हॉल्ट रंगिया जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह आठ बजकर बीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का आठवां हॉल्ट बरपेटा रोड स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का नौवां हॉल्ट न्यू जलपाईगुड़ी जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन दोपहर एक बजकर पचपन मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दसवां हॉल्ट कटिहार जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम पाँच बजे पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का ग्यारहवां हॉल्ट बरौनी जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन शाम सात बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है।
इस ट्रेन का बारहवां हॉल्ट पाटलिपुत्र जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात दस बजकर पंद्रह मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का तेरहवां halt Pandit Deendayal Upadhyay junction station है और यहाँ ट्रेन रात एक बजकर पच्चीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दस मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौदहवां हॉल्ट कानपुर सेंट्रल स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह पाँच बजकर तीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पंद्रहवां और आखिरी halt Anand Vihar terminal station है और यहाँ ट्रेन सुबह दस बजकर पचास मिनट पर पहुँचती है। दोस्तों, मैंने इस वीडियो में किराए से संबंधित कोई जानकारी नहीं दी है, क्योंकि किराया हर स्टेशन से अलग अलग होता है और समय समय पर किराए में बदलाव भी होते रहते हैं। इसलिए किराए की जानकारी के लिए आप railway की ऑफिशियली साइट irctc.co.in पर देख सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दोस्तों, यदि आपका इस वीडियो और ट्रेन से संबंधित कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हो, इसका जवाब जरूर दिया जाएगा। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। मुझसे करीब से जुड़ने के लिए मुझे Instagram पर फॉलो करना न भूलें। मेरा Instagram अकाउंट है totaltraininfo. आपको कौन सी ट्रेन पसंद है या किस ट्रेन की जानकारी चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मैं उस ट्रेन का वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद।